इसका सब्जेक्ट है मैं इंग्लिश इंदी दोनों में आई है मैं दोनों लेंगे आप लोग लेंगे इसके लावा चलिए शुरू करते हैं पहले कितना आप लोग इसे सब अच्छे से लेबल कर लेंगे जो भी आप लिखते हैं नाम क्लास इचे नेम सब कुछ ठेक है तो प काउंट दा आर्टिकल्स आर कॉल नैच्रल नंबर एक्जांबर 1234 यानि 1234 सारे जो नंबर है ए टुजट सब नैच्रल नंबर होते हैं ठीक है अब इसमें लिखा है राइट यानि 5 नैच्रल नंबर तो हमने इससे आगे के लिख दिये 5 6 7 8 9 ठीक है तो हमने 5 नंबर लिख तो इस तरह से आपके नैच्रल नंबर हो गया है उसके बाद लिखा है वेन वी इंक्लूडिंग माइनस यानि नेगेटिव पॉइंट हम लगा देते हैं नैच्रल नंबर के आगे यानि कि सारे तो वी विद नैच्रल नंबर एंड इस कॉल्ड इंटीज अब उसे हमें क्या का मिलेगा इंटीजर्स मिल जागा यानि उसमें माइनस होना चाहिए तो देखिए यहा आपको दिया तो इससे आगई कि मैंने माइनस फॉर। और इंटीजर्स लिख दिया है और इधर से लिख दिया फोर फफाइफ सिक्स से तो आप लोग भी सेम ऐसे ही लिख लेंगे अ आपको दिया गया है ठीक है तो राइट सच नंबर वी नीड है आप ओफ इंटीजल इस नंबर और इन नंबर को हम लोग क्या कहेंगे रैशनल लंबर कहेंगे तो इसके लावा यहां देखें दे रखार रैशनल लंबर कैन वी रिप्रेजेंट इन फॉर्म आफ पॉन में क्य लेकिन क्यू कभी भी इक्वल नहीं होगा जीरो के बराबर ठीक है इसे हम लोग क्या बोलते हैं रैशनल लंबर अगला दिया है आपको फॉर्म दे नंबर ग्रुप्स अब देखें यहां आपको नंबर दिये गए हैं कुछ यह रिखिए अब इनको यहां नंबर ग्रुप अब आपको पता है क्या होता है माइनस होता है यह दोनों उसके लाव़ा यह माइनस 72 यह तीन हो हमारे वह हों यह नंबर कोसे और आपको पता है जो नंबर अपवान में आते हैं वह रिशनल नंबर तो देके तीन यहelectों हो गया यहां मैंने लिख दिया कि इसमें जो है कंप्यूटर में जब हम इस तरह से लिखते हैं तो 3 upon 7 ऐसे होने की बजाए यह माइनस 3 upon 7 हो जाता है तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे आप लोग इसको ऐसे ही लिखेंगे जैसा कि यहां दे रखा है ठीक है इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे चलिए अगला कोशन देखते हैं यहां लिखा है राइट एनी 5 अब आपको इसी तहां से पांच खांच आपको इस दिखा खांच अबूचिए